Hello friends, welcome back to our channel. आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि बच्चे भाषा कैसे सीखते हैं। तो Chomsky, Skinner, वाइगोत्स्की तथा पियाजे के सिद्धांत के आधार पर इसकी व्याख्या करें। तो इसके बारे में हम जानेंगे कि इन सब मनोवैज्ञानिक के आधार पर बच्चा भाषा कैसे सीखता है। तो वही आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो आज हम केवल Chomsky और Skinner का पढ़ेंगे, उसके बाद नेक्स्ट वीडियो में वाइगोत्स्की और पियाजे के बारे में पढ़ेंगे, क्योंकि फ्रेंड्स वीडियो काफ़ी ज़्यादा लेंथी हो जाएगा, इसलिए इसको दो भाग में डिवाइड कर दिया गया है। तो सबसे पहले देखिए क्या लिखा हुआ है। हम जानते हैं कि बच्चा में भाषा का सीखना एक स्वाभाविक प्रक्रिया है। बच्चों में भाषा सीखने के लिए अनेक कारकों का होना आवश्यक है, जैसे रुचि, योग्यता, लगन, अभ्यास आदि का होना आवश्यक है। और इसमें आप जिज्ञासा भी लिख सकते हो, जिज्ञासा भी होना ज़रूरी है। उसके बाद है भाषा सीखने का अर्थ भाषा को बोलना, पढ़ना, व्यवहार में लाना आदि। उसके बाद है भाषा सीखना बच्चा में शैशवावस्था से ही आरंभ हो जाता है। शैशवावस्था फ्रेंड्स यानी कि इन्फेंसी होता है, जीरो से लेकर दो वर्ष तक इसका आयु होता है। मातृभाषा बच्चा प्राकृतिक रूप से परिवार के सदस्यों के बीच सीखता है। परिवार में जैसी भाषा बोली जाती है बच्चा उनको सुनता है और सुनने के बाद बोलने की कोशिश करता है। आप देखते हो कि घर में क्या छोटे-छोटे बच्चे बड़ों को देख के अनुकरण करके भाषा सीख लेते हैं, जो भी घर में बोली बोली जाती है। उसके बाद है बच्चा बार-बार बोलता रहता है, यानी पहले अनुकरण फिर अभ्यास द्वारा बालक भाषा को सीखता है। भाषा के सीखने में बोलने, लिखने, पढ़ने तथा सुनने की क्रियाएं करनी होती है, जिन्हें कौशल कहते हैं, यानी कि स्किल होता है फ्रेंड बोलने के लिए भी और लिखने के लिए भी। उसके बाद है Chomsky के अनुसार बच्चा भाषा कैसे सीखता है। Chomsky बहुत बड़े भाषा वैज्ञानिक, अमेरिकी दार्शनिक तथा संज्ञानात्मक वैज्ञानिक थे, जिनका जन्म 1928 ईस्वी में अमेरिका में हुआ था। उसके बाद लिखा है Chomsky भाषा के आधुनिक क्षेत्र में यानी कि मॉडर्न युग में महत्वपूर्ण काम किए थे, इसलिए इन्हें आधुनिक भाषा विज्ञान के पिता, फादर ऑफ मॉडर्न लिंग्विस्टिक्स कहते हैं। Chomsky ने इन सब के अलावा बच्चा भाषा कैसे सीखता है इसके बारे में बताया है। Chomsky ने 1950 के दशक में मनोविज्ञान के ख्याति प्राप्त वैज्ञानिक बी एफ Skinner की पुस्तक वर्बल बिहेवियर की आलोचना कर दी। उसके बाद लिखा है Skinner ने इस पुस्तक में बताया था कि बच्चा भाषा पुनर्बलन अनुकरण के माध्यम से सीखते हैं। Chomsky ने बताया कि बच्चों में भाषा सीखना जन्मजात बाय बर्थ होती है। बच्चा में भाषा सीखने के लिए जन्म से ही व्याकरण होती है। वह जिस भी जगह पर जाएगा वह उस भाषा को सीख लेता है। इन्होंने इसे एक नाम दिया एल ए डी, यानी कि लर्निंग एक्विजिशन डिवाइस, भाषा अर्जन तंत्र, यानी कि किसी भी चीज़ को अर्ज करना, ग्रहण करना।
अर्थात बालक में भाषा ग्रहण करने की प्रवृत्ति जन्मजात होती है, इसे भाषा अर्जन तंत्र कहते हैं। Chomsky ने बताया कि यह डिवाइस बच्चे के मस्तिष्क में रहती है जिससे बच्चा भाषा सीखता है। Chomsky ने बताया कि बालक में भाषा विकास के संदर्भ संबंध में शिशु के द्वारा की जाने वाली क्रिया रोना है। आप देखते हो कि जब भी कोई बच्चा पैदा होता होगा तो वो रोने से कोई भी क्रिया करता है, जब उसको भूख लगता है तो वो रोने लग जाता है। इस तरह से आप देख सकते हो। Chomsky ने बताया कि बालक में भाषा सीखने की क्रम है, सबसे पहले सुनना, फिर बोलना, फिर पढ़ना, फिर लिखना। इसको आप एल एस आर डब्ल्यू याद कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे इनपुट यानी कि आगम, उसके बाद एल ए डी भाषा अर्जन तंत्र, फिर आउटपुट। इस तरह से इसका प्रक्रिया होता है। उसके बाद Chomsky ने यह बताया कि शिशु के द्वारा प्रारंभ में वर्ण, शब्द और वाक्य सीखता है। उसके बाद लिखा है Chomsky ने बताया कि भाषा सीखने की क्षमता या विचार अभिव्यक्ति करना लड़कों की तुलना में लड़कियों में अधिक पाई जाती है। Chomsky ने बताया कि बच्चा जब भाषा सीखता है तो सिर्फ उस भाषा की अभिव्यक्ति करता है, उसका अर्थ नहीं समझता है। आप देखते होंगे छोटे बच्चे खाली पता तो है उनको क्या बोलना है, लेकिन उनका मीनिंग नहीं मालूम रहता है। वो जो सुनते घर में वही बोलते रहते हैं। Chomsky ने ग्रामर थ्योरी या यूनिवर्सल ग्रामर, सार्वजनिक ग्रामर या जनरेटिव ग्रामर थ्योरी दिया था। उसके बाद लिखा है Chomsky ने, Chomsky के अनुसार बालक जिस भाषा को सुनता है, सीखता है, वह उसकी व्याकरण को अपने आप सीख जाता है। इसे ही जनरेटिव ग्रामर थ्योरी या यूनिवर्सल ग्रामर थ्योरी बोल कहते हैं। आप देखते होंगे बच्चा को यहाँ पे जो भी वहाँ पे सीखता है उसकी व्याख्या अपने आप वो कर लेता है। और वो क्योंकि यहाँ पे फ्रेंड्स आप देखते होंगे जो भी आपका बोलचाल होता है मातृभाषा, वो आप तुरंत सीख जाते हो। उसको सिखाने के लिए आपको कोई ज़रूरत नहीं पड़ता। जैसे आप इंग्लिश नहीं सीख पाओगे लेकिन आप अपना मदर टंग आसानी से सीख सकते हो। इस, इस तरह से आप इसको ले सकते हो। उसके बाद लिखा है यूनिवर्सल ग्रामर, सार्वभौमिक व्याकरण, वर्ण। उसके बाद सबसे पहले तो आप वर्ण सीखते हो, फिर शब्द, शब्द से फिर आप वाक्य बनाना सीख जाते हो। तो उसी तरह से यहाँ पे बच्चा भी सीखता है। Chomsky ने भाषा की संरचना को दो भागों में बांटा गया है। तो ये सबसे पहले सतही संरचना, उसके बाद गहरी संरचना, सरफेस और डीप। सतही संरचना क्या होता है? Chomsky के अनुसार सतही संरचना में बच्चा सिर्फ ध्वनियों, शब्दों को बोलता है लेकिन उसका अर्थ नहीं समझता, जैसे कि मम्मी, पापा, खाना, पानी आदि। उसके बाद गहरी संरचना में क्या होता है? Chomsky के अनुसार गहरी संरचना में बच्चा ध्वनि या शब्दों को बोलता है और उसका अर्थ भी समझता है, जैसे कि मुहावरा। उसके बाद है यहाँ पे Skinner के अनुसार बच्चा भाषा कैसे सीखता है। सेकंड मनोवैज्ञानिक है। Skinner बहुत बड़े अमेरिकी मनोविज्ञान, व्यवहारवादी, सामाजिक दार्शनिक थे। इनका जन्म 1904 ईस्वी में अमेरिका में हुआ था तथा इनकी मृत्यु 1990 ईस्वी में रक्त कैंसर यानी कि ब्लड कैंसर के कारण हो गई। Skinner का पूरा नाम बरहस फ्रेडरिक Skinner था। Skinner ने बताया कि बच्चा भाषा अनुकरण एवं पुनर्बलन के द्वारा सीखता है। अनुकरण फ्रेंड्स हो गया कि कोई भी यहाँ पे दोहरा दोहरा के सीखता है। उसके बाद पुनर्बलन, रीइंफोर्समेंट इसको बोला जाता है। कोई भी इसके द्वारा यानी कि मोटिवेशन इसको मिलता रहता है, इसके द्वारा वहाँ पे बच्चा सीखता है भाषा को। Skinner ने बालक में भाषा के विकास को उद्दीपन और अनुक्रिया के बीच अनुबंधन यानी कि एक लिंक बोल सकते हैं इसको, संबंध स्थापित करके सीखने पर बल दिया है। तो देखेंगे सबसे पहले उद्दीपक क्या होता है, स्टिमुलस जिसको हम बोलते हैं। वह वातावरण या घटक जिसे प्राणी अपनी अनुक्रिया के द्वारा प्राप्त करना चाहता है उसे उद्दीपक कहते हैं। उद्दीपक को सामान्य भाषा में लक्ष्य भी कहते हैं। जैसे कि आप लोग B.Ed कर रहे हैं तो आपका लक्ष्य क्या है, टीचर बनना, तो ये आपका एक तरह से उद्दीपक हो गया, एक तरह से इसको सामान्य भाषा में लक्ष्य बोल सकते हैं। और अनुक्रिया क्या होता है, कोई भी प्राणी जब उद्दीपक लक्ष्य के प्रति क्रिया करता है उसे अनुक्रिया कहते हैं। जैसे कि आप अभी पढ़ रहे हैं तो आप अनुक्रिया कर रहे हैं आपको लक्ष्य को पाने के लिए। उसके बाद है अनुबंधन यानी कि बॉन्डिंग। यदि प्राणी अनुक्रिया करके उद्दीपक को प्राप्त कर लेता है तब इन दोनों के मध्य एक संबंध बनता है, इसे मनोविज्ञान में अनुबंधन कहते हैं। दोनों के बीच में कोई लिंक होना चाहिए फ्रेंड्स, एक लिंक बन जाता है। सामान्य भाषा में आप समझ सकते हो कोई भी संबंध, और इसको लर्निंग टीचिंग के वर्ड में इसको अनुबंधन बोला जाता है। जैसे कि सीखना को अधिगम बोला जाता है, उसी बात से यहाँ पे संबंध को अनुबंधन बोला जाता है लर्निंग टीचिंग में। जैसे मेरा लक्ष्य है गवर्नमेंट टीचर बनना, यहाँ पे एग्जांपल आप दे सकते हैं। यहाँ टीचर बनना उद्दीपक हुआ तथा उस उद्दीपक को प्राप्त करने के लिए हम पढ़ रहे हैं, वो अनुक्रिया हुआ। और जब हम गवर्नमेंट टीचर बन जाएंगे तो इन दोनों के बीच एक संबंध स्थापित हो जाता है जिसे अनुबंधन कहते हैं। उसके बाद है पुनर्बलन क्या होता है, ऐसी कोई क्रिया जो अनुक्रिया के संख्या में वृद्धि करती है, यानी कि कोई भी ऐसा काम जिसको बार बार करने में आपको कुछ इस तरह से मोटिवेशन या कोई भी चीज़ मिलता रहे तो उसको हम पुनर्बलन कहते हैं। जैसे कि पुरस्कार हो गया, बच्चों को पुरस्कार दिया जाता है, सम्मान दिया जाता है, शाबाशी दिया जाता है ताकि वो बार बार काम करता रहे। उसके बाद Skinner ने बताया कि बच्चे स्वतः यानी कि खुद अनुकरण से भाषा सीखते हैं। बालक के चारों ओर के वातावरण में उपस्थित उसके निकट संबंधी व्यक्ति बालक द्वारा बोली गई कुछ ध्वनियों का पुनर्बलन करते हैं। जैसे जब कोई बच्चा पापा, बाबा, दादी, दादी, मामा आदि बोलता है तो बालक के परिवार के व्यक्ति बालक द्वारा बोली गई इस ध्वनि के लिए प्रशंसा या पुरस्कृत करते हैं, जिसके कारण बालक भाषा जल्दी सीख लेते हैं। Skinner ने यह भी बताया कि बालक उद्दीपक अनुक्रिया के बीच संबंध स्थापित कर भाषा को सीखता है। जैसे कोई बालक को अल्फ़ाबेट सीखने समय ए का उच्चारण सीखते समय एप्पल का चित्र दिखाकर सिखाते हैं तो बालक जल्दी ए का उच्चारण सीख लेता है। तो उससे क्या, कोई भी आप जैसे कि पढ़ाते हो तो उसका चित्र बना देते हो तो बच्चा क्या उसको देख के तुरंत उसको याद कर लेता है। उसके बाद निष्कर्ष जानेंगे। उपरोक्त विवरण से यह स्पष्ट होता है कि बच्चों के भाषा सीखने में अनुकरण एवं पुनर्बलन का महत्वपूर्ण योगदान होता है जब बच्चा शैशवावस्था में रहता है। बच्चों के भाषा सीखने के संदर्भ में Skinner, Chomsky आदि मनोवैज्ञानिकों का महत्वपूर्ण योगदान है। यही सब था फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ आपको सही में आ गया होगा कि बच्चा भाषा कैसे सीखता है। नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे वाइगोत्स्की और जीन पियाजे ने किस तरह से बच्चों को भाषा का विकास किया है। Thanks for watching this video friends.